Sports Duniya प्रोग्राम में आपका स्वागत है। sports सेगमेंट के सवाल अलग अलग PCS परीक्षाओं के साथ ही लगभग हर एक एग्जाम में अपना वेटेज रखते हैं, लेकिन अभी तक sports के लिए यूट्यूब पर कोई अलग से प्रोग्राम नहीं है जिससे आप sports की सारी इंपॉर्टेंट खबरों को एक ही जगह पर देख सकें। इसलिए StudyIQ PCS की टीम अब हर हफ्ते नेशनल इंटरनेशनल लेवल के सभी इंपॉर्टेंट sports news इवेंट को Sports Duniya प्रोग्राम में कवर करेगी। हमें उम्मीद है कि इस प्रोग्राम से PCS और बाकी सभी एग्जाम्स की तैयारी में मदद मिलेगी। तो चलिए नजर डालते हैं हालिया इवेंट्स पर। Yo yo test and DEXA scan test made compulsory for selection in Indian team. ICC cricket world cup 2023 और आईपीएल 2023 को मद्देनजर रखते हुए बीसीसीआई ने यो यो टेस्ट को और डेक्सा स्कैन टेस्ट को नेशनल क्रिकेट टीम के लिए कंपलसरी बना दिया है। आपको बता दें कि yo yo test Indian cricket team में सिलेक्शन के लिए पहली बार 2017 में शंकर वासु द्वारा लाया गया था और फिर पेंडेमिक के टाइम पे कोविड प्रोटोकॉल के कारण लैक ऑफ प्रॉपर प्रैक्टिस के कारण ध्यान में रखते हुए इसको ड्रॉप कर दिया गया था। बीसीसीआई ने इस टेस्ट को वापस लाने का फैसला खिलाड़ियों की फिटनेस को इम्प्रूव करने के लिए किया है, क्योंकि यो यो टेस्ट खिलाड़ियों की इंटेंस रिपीटेड एक्सरसाइज करने की कैपेसिटी को चेक करता है। यो यो टेस्ट की शुरुआत 1990s में Danish doctor physiologist Jens Bangsbo ने की थी। यहाँ से खिलाड़ी जीरो मार्कर तक पैदल जाते हैं और फिर पैदल लौटकर 5 मीटर मार्कर तक नेक्स्ट राउंड की दौड़ के लिए तैयार होते हैं। 5 मीटर मार्कर से लेकर 25 मीटर की एक दौड़ की दूरी को एक शटल कहा जाता है और दो शटल मिलकर एक सर्किट कहलाते हैं। इस पूरी प्रोसेस के दौरान खिलाड़ियों के मूवमेंट को रेगुलेट करने के लिए ऑडियो क्लिप या बीप साउंड रहता है और इसकी मदद से खिलाड़ी अपनी स्पीड नियंत्रित करते हैं। यो यो टेस्ट कई प्रकार के होते हैं और हर sports की जरूरत के हिसाब से उसको चुना जाता है, पर एक बात तो इन सब टेस्ट में कॉमन होती है, खिलाड़ियों के फिजिकल फिटनेस को परखने के लिए टेस्ट में कुछ पहले से निर्धारित सर्किट के बाद खिलाड़ियों की दौड़ने की स्पीड इंक्रीज होती है। इस टेस्ट का एंड तभी होता है जब खिलाड़ी अपनी फिजिकल लिमिट तक पहुंच जाता है या वो लगातार दो बार किसी नियम का वायलेशन करता है, जैसे जब खिलाड़ी ऑडियो सिग्नल से पहले टेस्ट की शुरुआत कर ले, ऑडियो सिग्नल आने तक मार्कर तक ना पहुंचे, मार्कर पे बिना पहुंचे अगले शटल या सर्किट की शुरुआत कर ले, या इंटरमिटेंट टाइप के यो यो टेस्ट में नई 40 मीटर की दौड़ स्टार्ट करते टाइम 0 से 5 मीटर मार्कर पर पूरी तरह से नहीं रुके। अब बात करते हैं डेक्सा स्कैन की। 2022 में रविंद्र जडेजा, जसप्रीत बुमराह और अन्य खिलाड़ी बहुत बार इंजर्ड हुए थे। खिलाड़ियों के साथ ऐसी स्थिति दोबारा ना आए, इसलिए बीसीसीआई ने डेक्सा स्कैन को इस्तेमाल करने का फैसला किया है। डेक्सा का फुल फॉर्म है डुअल एक्सरे एब्जॉर्प्शियोमेट्री। इस स्कैन के जरिए ट्रेनर्स खिलाड़ियों के शरीर में body fat percentage, Lean muscle mass, water content और बोन डेंसिटी का पता लगा सकते हैं। ऐसा करने पर सेलेक्टर खिलाड़ियों के फिटनेस स्टेटस के बारे में अच्छे से पता कर पाएंगे और उनके वर्कलोड मैनेजमेंट के लिए इन्फॉर्म्ड डिसीजन लेने की पोजीशन में भी रहेंगे। Khelo India Youth Games 2022 to be organised in Madhya Pradesh. हाल ही में खेलो इंडिया यूथ गेम्स के पांचवें एडिशन के लिए मैस्कट मोगली और आशा, स्मार्ट टॉर्च अमरकंटक और एक थीम सॉन्ग का अनावरण मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भोपाल के शौर्य स्मारक में किया। ये प्रतियोगिता 30 जनवरी 2023 से एमपी में शुरू होगी और इसका समापन 11 फरवरी 2023 को होगा। खेलो इंडिया गेम्स में केवल साइकिलिंग एकमात्र गेम है जिसका आयोजन दिल्ली में होगा। बाकी सारे खेलों का आयोजन एमपी के 8 जिलों में होगा। गेम के 2022 के संस्करण की बात करें तो इसमें पहली बार वाटर sports जैसे कायाकिंग, कैनोइंग और फेंसिंग जैसे खेलों को शामिल किया गया है। कुल मिलाकर इस टूर्नामेंट में सभी खेलों की संख्या 27 होगी। खेलो इंडिया यूथ गेम का अगर इतिहास की बात करें तो इनकी शुरुआत 2018 में हुई थी। तब इन खेलों का खेलो इंडिया स्कूल गेम्स के नाम से जाना जाता था। वर्तमान में जो इस टूर्नामेंट का नाम है वो 2019 में रखा गया है। खेलो इंडिया यूथ गेम्स के माध्यम से सरकार जमीनी स्तर पर जो स्पोर्टिंग टैलेंट है उसको आइडेंटिफाई करना चाहती है और उसको ग्रूम करना चाहती है। यह गेम्स दो कैटेगरी में होता है, under 17 for school going children और अंडर 21 फॉर यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स। पुराने संस्करण पर नजर डालें तो 2018 में ये खेल दिल्ली में आयोजित हुआ था और इसकी विजेता हरियाणा रही थी। फिर 2021 में खेल हरियाणा में आयोजित हुआ था और उसका विनर हरियाणा ही था। Ronaldo join Al Nassr football club. Qatar में आयोजित अपने आखिरी फीफा वर्ल्ड कप में कामयाबी न पाने के बाद क्रिस्टियानो रोनाल्डो अपने फुटबॉल करियर के अगले पड़ाव की ओर बढ़ चुके हैं। इसी सिलसिले में उन्होंने सऊदी अरेबिया के फुटबॉल क्लब अल नसर को ज्वाइन कर लिया है। गौरतलब है कि इससे पहले क्रिस्टियानो रोनाल्डो मैनचेस्टर यूनाइटेड के साथ एसोसिएटेड थे, पर फीफा वर्ल्ड कप शुरू होने से पहले एक टीवी इंटरव्यू में अपने क्लब मैनेजर के खिलाफ दिए गए उनके बयान ने मैनचेस्टर यूनाइटेड के साथ उनके रिश्तों में दरार ला दी थी। इस किस्से के बाद म्यूचुअल एग्रीमेंट के बेसिस पे उन्हें क्लब से रिलीज कर दिया गया। रोनाल्डो हाल फिलहाल में बहुत ही बेहतरीन फॉर्म में रहे हैं। उनके करियर के बारे में अगर बात करें तो उन्होंने अभी तक 1144 गेम्स में 819 गोल किए हैं। फुटबॉल में रुझान के कारण 1992 में मात्र 8 साल की उम्र में उन्होंने एंड्रोनिया क्लब ज्वाइन कर दिया था और उनके इंटरनेशनल करियर की शुरुआत 2001 में हुई जब उन्होंने पुर्तगाल की तरफ से अंडर 15 टीम का हिस्सा बने। रोनाल्डो ने अपना peak time club Real Madrid के साथ देखा और उनके साथ ही उन्होंने मैनचेस्टर यूनाइटेड के साथ में भी काफ़ी बेमिसाल अचीवमेंट हासिल की है। उन्होंने फुटबॉल का सबसे बड़ा अवार्ड बैलन d'Or अवार्ड को 5 बार जीता है। अब बात करते हैं उनके अल नसर के साथ किए गए करार के बारे में। रोनाल्डो क्लब के साथ 2025 यानी कि 2.5 इयर्स तक एसोसिएटेड रहेंगे। इस दौरान सालाना क्लब की तरफ से 175 मिलियन यूरो उनको मिलेंगे।
अल नसर रियाद में स्थित सऊदी अरेबिया का एक फुटबॉल क्लब है जिनकी स्थापना 1955 में हुई थी। अल नसर कंट्री के टॉप डिवीजन जैसे कि सऊदी प्रीमियर क्लब में खेलता है। अब तक अल नसर ने नौ बार एसपीएल का खिताब अपना नाम कर लिया है। सऊदी के क्लब के जुड़ने के बावजूद रोनाल्डो अल नसर की शुरुआती गेम में भाग नहीं ले पाएंगे क्योंकि रोनाल्डो के ऊपर दो मैच का बैन लगा हुआ है। आपको बता दें कि रोनाल्डो ने मैनचेस्टर यूनाइटेड के लिए खेलते हुए गुस्से में एक फैन का फोन तोड़ दिया था और इसी मामले में कार्रवाई के तहत उन पर यह बैन लगा हुआ था। अपने नए क्लब के लिए रोनाल्डो को खेलने का मौका 22 जनवरी को अल अतिकाफ के खिलाफ मिलेगा। Jaydev Unadkat created history in Ranji Trophy. हाल ही में रणजी ट्रॉफी में एक इतिहास रचा गया है। सौराष्ट्र के खिलाड़ी जयदेव उनदकान रणजी गेम्स में एक पहले ऐसे बॉलर बन गए जिन्होंने पहले ही ओवर में हैट्रिक हासिल की है। दिल्ली के खिलाफ खेलते हुए इस मैच में उन्होंने अपने कैरियर बेस्ट का आठ विकेट लिए। पहले ओवर की तीसरी, चौथी और पांचवी डिलीवरी में उन्होंने ध्रुव शौर्य, वैभव रावल और यश धुल को आउट करते हुए ये कीर्तिमान स्थापित किया। अपनी इसी शानदार गेंदबाजी से उनदकान ने सौराष्ट्र को एक शानदार जीत दिलवाई। अगली खबर पर नजर डालते हैं 2022 FIDE World Rapid Chess Championship. FIDE World Chess Championship Almaty Kazakhstan में 26 से 28 दिसंबर 2022 में आयोजित किया गया। इस चैंपियनशिप में भारत की कोनेरू हम्पी और सविता श्री ने सिल्वर और ब्रॉन्ज मेडल हासिल किए। विजयवाड़ा आंध्र प्रदेश की कोनेरू भारत की सबसे कम उम्र की महिला ग्रैंडमास्टर का खिताब 2002 में हासिल कर चुकी है। बात करें चेन्नई तमिलनाडु की सविता श्री की, तो उन्होंने अपनी चेस कैरियर की शुरुआत अभी हाल ही में की है और इस समय काफी ही कमाल कर रही है। Norwegian grand master Magnus Carlsen ने इस चैंपियनशिप में अपना फोर्थ गोल्ड मेडल जीता है। India won most medal in archery Asia Cup 2022। Asia archery cup 2022 Sulaymaniyah Iraq में आयोजित किया गया था। इसमें इंडिया ने सबसे ज्यादा मेडल जीते जिनकी संख्या 14 थी, आठ गोल्ड, चार सिल्वर और दो bronze. Umran Malik became the fastest bowler of India. Umran Malik ने श्रीलंका के खिलाफ जसप्रीत बुमराह के रिकॉर्ड को तोड़ते हुए इंडिया के सबसे तेज गेंदबाज बन गए हैं। उनके द्वारा फेंकी गई बॉल की स्पीड 155 किलोमीटर पर ओवर थी, जो बुमराह के एक सौ तिरपन दशमलव छह किलोमीटर पर ओवर के रिकॉर्ड से अधिक थी। जम्मू कश्मीर के गुजर नगर के रहने वाले तेईस वर्षीय उमरान आईपीएल में सनराइजर्स हैदराबाद की तरफ से खेलते हैं और उन्होंने अपने आईपीएल करियर की शुरुआत 2021 में करी थी। इंडियन टी ट्वेंटी क्रिकेट टीम में उनका डेब्यू जून 2022 में आयरलैंड के खिलाफ मैच में हुआ था। बढ़ते हैं अगली खबर पर। हाल ही में ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने इंडिया के सबसे बड़े स्टेडियम में से एक का उद्घाटन किया है। दो सौ इकसठ करोड़ की अनुमानित लागत से निर्मित ओडिशा के सुंदरगढ़ जिले में स्थित इस स्टेडियम का नाम बिरसा मुंडा हॉकी स्टेडियम परिसर रखा गया है। ये स्टेडियम बीस हजार लोगों के बैठने की क्षमता के साथ 50 एकड़ में बनाया गया है। ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट एसोसिएशन और क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया ने अनाउंस किया है कि Australia men's test player of the year award का नाम बदलकर Shane Warne men's test player of the year award रखा गया है। ये बदलाव लेट शेन वॉर्न के ऑनर में किया गया है। ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट के बारे में बात करें तो हाल ही में पूर्व ऑस्ट्रेलियन कप्तान बेलिंडा क्लार्क पहली महिला क्रिकेटर बनी जिनका ब्रॉन्ज स्टैच्यू सिडनी क्रिकेट ग्राउंड में लगाया गया है। उनके अलावा एससीजी में ऐसे चौदह और लोग हैं जिनके ऑनर में एससीजी में ब्रॉन्ज स्टैचू स्टैब्लिश किया गया है। बलिंडा एक वर्ल्ड कप विनर कैप्टन है। उनकी कैप्टनशिप में ऑस्ट्रेलिया ने 1997 और 2005 में खिताब जीता था। इसके अलावा वह एक शानदार बैट्समैन भी रही है। देश में क्रिकेट को बढ़ावा देने के लिए बलिंडा का अहम योगदान है। वह स्प्रिंटर बैटी कथबर्ट और मार्लिन मैथ्यूज के बाद तीसरी महिला बनी है जिसका स्टैच्यू एससीजी में लगाया गया है। sports से रिलेटेड इसी खबरों को जानने के लिए Sports Duniya से जुड़े रहिए और StudyIQ PCS को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।